कि अब देखने हैं आप सभी काज की बड़ी कबर में बड़ी कबर की शुरुबात भगवंत मान से भगवंत मान जो पंजाब के नए मुख्य मंत्री बनने पर उनकी पत्नी का बड़ा खुलासा हुआ है क्या कुछ उनकी पत्नी रखने शुरुन भगवंत मान के मुख्य मंत्री बनने पर इस रिपोर्ट में आपको दिखाएंगे लेकिन मुख्य मंत्री बनने के बाद बहुत खुश दिएक नजर आ रहे हैं भगवंत मान काभी समय से चर्चाव में भी थे और यह माना जा रहा है कि भगवंत मान ने मुख्य मंत्री पद पर काविज होते ही जो है फैसला कर लिया है कि वह आम आदमी से बात है कि भगवंत मान की जो पतनी है वो और भन काफी समय पहले ही दोनों एक दूसरे से अलग früh से लग हो गए थे और दोनों एक दूसरे से बात्चीत Тक नहीं करते थे वज़ा ये थी कि पंजाब और फैमिली में से किसी एक को भगवंत मान को चुनना तोर भगवंत मान ने अपनी फैमिली को न चुनकर पंजाब को चुना आम आदमी पार्टी के भगवंत मान पंजाब के सियम बन गए हैं भगवंत मान पंजाब के सत्रवे सियम हैं उन्होंने शहीत बगत सिंग के पैत्री ग कर अलग होने का पैसला किया था तलाक के बाद इंदरपरित दोनों बच्चों को लेकर अमेरिका चली गई भगबंत मान के बेटे का नाम दिलशान और बेटी का नाम सीधत तलाग के बाद भगवंत मान ने अपने फेस्बूक पर लिखा था कि मुझे अपने दो परिवारों में से किसी एक को चुनना था मैंने पंजाब को चुना भगवंत मान की पतनी इंदरप्रीत कौर ने इंडियन एक्सप्रेस से बाच्छीत की हैं उन्होंने तलाग के बाद भी हमेशा भगवंत मान के लिए दुआये मांगी और आगे भी मांगती रहेंगी इंदरप्रीत ने कहा कि वह परदे के पीछे रहकर भगवंत मान की सफलता के लिए काम करती थी बकॉल इंदरप्रीत उन्होंने कभी भी भगवंत मान के लिए किसी तरह की गलत बात नहीं क उनका कहना है कि हम बले शारिक तोर पर दूर हैं लेकिन उनके लिए मेरी दुआएं हमेरे साथ रहेंगी तो देखा आपने हमारी एक खास रिपोर्ट जिसमें हमने आपको बताया कि किस तरह से भगवंतमान ने पंजाब को चुना पहले से कहते नजर आए पंजाब की जनता से बहुत प्यार करते हैं वह पंजाब की जनता के लिए हमेशा दुख सूत में उनके साथ खड़े रहें। उन्होंने कहा कि आगे भी वो खड़े रहेंगे और मुख्यमंत्री पत पर रहते वे जो दिक्कते पंजाब की जनता को उसको पूरी करते नजर आएंगे अला कि वाना जारा कि भगवन्तमान जो है इस वक्त जो जिम्मेदारियां वो संभाल रहे हैं वो बहुत बड़ी जिम काम करते नजर आएंगे इसका मतलब है कि भगवन्तमान शायद 5 साल में वो विखास करेंगे पंजाब का जो अन्य सरकारे नहीं कर पाए आज के लिए तहीं आप से तुबारा मुलाकात होगी तब तक ले जा दीजे नमस्कार